Good morning my dear students, digital study for you channel आपका स्वागत करता है। UP SI की 9700 पदों पर भर्ती आखिर कब होगी? 20 अक्टूबर को होने वाले एग्ज़ाम में इतनी देरी क्यों? अभी अभी लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि आपका एग्ज़ाम अक्टूबर में नहीं होगा, नवंबर के लास्ट वीक में शुरू होंगे ऐसा कहा जा रहा है। बट इसकी भी उम्मीद नहीं है कि आपका एग्ज़ाम शुरू हो। फिर भी हम उम्मीद लगा रहे हैं कि आपका एग्ज़ाम जो है अगले साल से पहले शुरू हो जाए। तो हम देखते हैं कि किस तरीके का नोटिस आया है कि आपका एग्ज़ाम कब शुरू हो। 2022 में इलेक्शन है, आपका परीक्षा हो जाएगा, लेकिन रिजल्ट कब आएगा? अगले इलेक्शन में। और अगला इलेक्शन कब होगा? 2027 में। मतलब 2027 में आपका रिजल्ट आएगा। बूढ़े हो जाओगे एक नौकरी पाने के लिए। इलेक्शन के लिए अपना पेट पाल रहे हैं, गवर्नमेंट बनेगी, सोच रही है कि हमें तो जीतना है, लोगों को लुभाओ, वही काम चल रहा है। चलिए कोई नहीं, हम जानते हैं कि जब भी इलेक्शन होती है उसी समय वैकेंसी आती है, इस मौके को हाथ से हम नहीं जाने देंगे। तो चलिए देखते हैं आपका एग्ज़ाम कब होगा। नवंबर के अंत में शुरू होगी परीक्षा। हमेशा आप कहोगे कि अखबार के कटिंग सब झूठ बोलते हैं। पिछले दो सालों से UP SI परीक्षा जल्द आ रही है, इतनी वैकेंसी है भाई, अब होगा एग्ज़ाम। दो सालों से अखबार वाले बोल रहे हैं, लेकिन आज तक कुछ हुआ नहीं। आयोग की तरफ से जब तक कोई पुष्टि वाला नोटिफिकेशन ना आ जाए, आप पेपर की कटिंग पे भरोसा ना करें। देख रहे हैं इसमें क्या बोला गया कि आपके जो एग्ज़ाम है 9000 पदों पर होने जा रही भर्ती के लिए परीक्षा बहुत जल्द शेड्यूल जारी होगा। दो सालों से शेड्यूल ही जारी हो रहा है, लेकिन आज तक हो नहीं पाया। और अभी बस इसमें एक बात तो इतनी सही लिखी कि पंद्रह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, पंद्रह लाख लोगों ने फॉर्म भरा है। अब मान के चलिए कि इतनी लेट होने के बाद अब इसमें जो बैठने वाले कैंडिडेट हैं अप्रॉक्स आठ लाख लोग बैठेंगे एग्जाम में, क्योंकि आठ लाख लोग ही अब पेपर देने जाएंगे। फिफ्टी परसेंट अटेंडेंस देखने को मिलेगी या उससे कम भी देखने को मिलेगी। इसमें आपको बहुत अच्छा मौका है, दौड़ते रहिए, रनिंग अपनी करती रहिए, एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे। सिक्सटी परसेंट मार्क्स लाने की कोशिश कीजिएगा, चार सौ में से दो सौ बीस प्लस मार्क्स रखिए और फिजिकल पास कीजिए, आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा। बट इंपॉर्टेंट ये कि आपका पेपर कब होगा। पेपर देखिए इलेक्शन से पहले हो जाएगा, इतनी तो गारंटी है, क्योंकि उन्हें इलेक्शन में जीतना है तो ये पेपर कराना है, हारना है तो पेपर नहीं कराएंगे, वो सरकार के ऊपर है। तो आप लोग तैयारी जारी रखिए, चार महीने के अंदर सब क्लियर हो जाएगा। ऑल the best. अपनी कोई भी डाउट हो, किसी सब्जेक्ट में आप लोग को पकड़ना हो, यूट्यूब पर उस टॉपिक को सर्च कीजिए, पढ़ लीजिए। चलिए बाय।